नमस्कार, hamari rasoi में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ एकदम सॉफ्ट, स्पंजी और टेस्टी cake की रेसिपी शेयर करूंगी, जिसे मैंने मेन रूप से आटे से बनाया है। cake तैयार होने के बाद कोई नहीं जान पाएगा कि इसे आपने मेन रूप से आटे से बनाया है। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। एक बड़े से बाउल में हम लेंगे दो बड़े चम्मच रिफाइन ऑयल। यदि आप चाय चम्मच से लेते हैं तो चार चाय चम्मच रिफाइन ऑयल लेना है। फिर इसमें डालेंगे एक बाउल पिसी हुई चीनी, वज़न में ये लगभग सौ ग्राम है। फिर उसी बाउल से हम डालेंगे एक बाउल दही। एकदम फ्रेश और ताज़ा दही लेना है यहाँ पर। खट्टी दही डालने से cake में खट्टापन आ जाएगा। इन सबको हम ग्रेटर की सहायता से अच्छे से फेंट लेंगे। लगभग पाँच मिनट तक इसे फेंटना है। ग्रेटर ना होने पर किसी चम्मच से भी आप इसे फेंट सकते हैं। पाँच मिनट तक फेंटने के बाद इसमें क्रीमी लुक आ जाएगा। अब इसे छोड़ देते हैं और इसमें डालेंगे एक बाउल आटा। वज़न से ये लगभग डेढ़ सौ ग्राम आटा है। और फिर इसी बाउल से एक तिहाई सूजी, यानी डेढ़ सौ ग्राम आटा है तो पचास ग्राम सूजी। आहिस्ता आहिस्ता इस मिश्रण को अच्छे से मिलाएंगे। cake का बैटर तैयार करने के लिए इसमें डालेंगे दूध। दूध जो है रूम टेम्परेचर पर ठंडा रहना चाहिए। गर्म दूध डालने से इसमें गुलठियाँ पड़ सकती हैं। थोड़ा थोड़ा दूध डालकर इसे आहिस्ता से फेंटेंगे। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही अच्छा और हेल्दी cake बनके तैयार होगा। अभी ये मिश्रण काफ़ी गाढ़ा है, इसमें हम थोड़ा और दूध डालेंगे। ये ढाई सौ एम एल दूध इसमें मैं डाल चुकी हूँ। अब इसे फेंटते हैं। जैसे जैसे बैटर थोड़ा सा पतला होगा हम ग्रेटर की स्पीड को बढ़ाते जाएंगे। अब ये देखिए अच्छे से बैटर तैयार हो गया है।
इसे मैंने चार से पाँच मिनट तक लगातार चलाते हुए एक ही डायरेक्शन में फेंटा है।
इसे अब हम कवर करके दस से पंद्रह मिनट तक छोड़ देते हैं ताकि सूजी जो है अच्छे से फूल जाए। अब गैस पर अब हम एक पुराना पैन चढ़ाएंगे। कोई भी तवा या पैन ले सकते हैं यहाँ पे, और उस पर नमक डालकर उसे अच्छे से फैला देंगे। इस नमक को मैंने पहले भी कई बार यूज किया है, इसलिए इसका कलर थोड़ा चेंज हो गया है।
नमक को अच्छे से फैलाकर इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए प्री हीट होने के लिए छोड़ देते हैं। तब तक हम चायदान में बटर पेपर लगा लेते हैं। आज हम इसी चायदान में cake बनाएंगे। तो मैंने बटर पेपर की जगह यहाँ पर एक पेपर ले लिया है, न्यूज़पेपर। आप भी ऐसा कर सकती हैं अगर आपके पास बटर पेपर ना हो तो। उसे भी हम इस तरह से शेप में काट लेंगे अपने बर्तन के अनुसार और उसमें रिफाइन ऑयल लगाकर बटर पेपर के तरह ही यूज करेंगे। अब हम वापस बैटर की तरफ चलते हैं। पंद्रह मिनट हो चुके हैं। बैटर जो है एकदम गाढ़ा हो गया है क्योंकि इसमें मैंने सूजी डाला था जो अब काफ़ी फूल गया है। तो इसे थोड़ा सा पतला करने के लिए हम थोड़ा-थोड़ा दूध डालेंगे। दूध डालकर इसे आहिस्ता से फेंटते हैं। अभी भी बैटर थोड़ा गाढ़ा है तो थोड़ा सा और दूध डालेंगे इसमें। अब इसे हम लगातार दो से तीन मिनट तक और फेंट लेते हैं। इस पूरे बैटर को तैयार करने में लगभग 300 सौ एम एल दूध का यूज किया है मैंने। आगे की प्रोसेस शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो पहले सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की अपडेट्स आपको मिलती रहे। तो ये देखिए बैटर एकदम तैयार है, इसकी कंसिस्टेंसी एकदम cake बनने के लायक हो गई है। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच विनीगर। इसे भी बैटर में अच्छे से मिला देंगे। अब इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर और इसी चम्मच से इसका चौथाई बेकिंग सोडा। इन दोनों को डालकर हल्के हाथों से बैटर में मिक्स करेंगे और जल्द ही बैटर को चायदान में डाल देंगे। आप देख सकते हैं चायदान में आधे से भी बहुत कम बैटर है अभी। देखते हैं cake बनने के बाद ये कितना फूलता है। इस तरह से हम बैटर को सेट कर लेंगे और गर्म हो चुके तवे पर चढ़ा देंगे। गैस का फ्लेम हमेशा लो ही रखना है। इसे एक प्लेट से कवर कर देंगे। इस प्लेट को हम 45 मिनट के बाद पलट देंगे ताकि cake नीचे तले में चिपके नहीं। ऊपर से एक और प्लेट लगा देते हैं ताकि कहीं से भी भाप बाहर ना निकले। अब हम इसे एक घंटे के लिए छोड़ देते हैं। एक घंटे के बाद हम इसे खोलते हैं। मैंने प्लेट को पलट दिया था 45 मिनट के बाद।
आप देख सकते हैं cake एकदम फूल चुका है। डबल क्या ये ट्रिपल साइज़ का cake बनके तैयार हुआ है। अब हम इसमें एक सींक डालते हैं। देख सकते हैं सींक बिल्कुल साफ़ है, यानी cake जो है अच्छे से बेक हो चुका है। बहुत ही अच्छा कलर आया है cake में। कभी-कभी cake बेक होने में एक घंटा से ज़्यादा का भी समय लग सकता है, तो आप इसे चेक कर लीजिए। यदि सिंक में cake चिपके तो इसे पंद्रह बीस मिनट के लिए और ढक के छोड़ दीजिएगा। इसे अब हम पाँच मिनट के लिए ठंडा होने देते हैं, फिर इसे एक प्लेट में पलट देंगे। बटर पेपर लगा होने के कारण cake जो है आसानी से बाहर निकल आएगा। अब हम सावधानी से बटर पेपर को अलग कर देते हैं। इसे मैंने एकदम सिंपल तरीके से बनाया है, फिर भी आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है। एकदम सॉफ्ट और स्पंजी cake बनके तैयार हुआ है। आप इसे कितना भी प्रेस करें वह वापस फिर अपनी जगह पे आ जा रहा है। इसे मैं कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए, एकदम सॉफ्ट, स्पंजी और काफ़ी healthy cake है ये। अगर आपको हमारी आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, आप एक बार इसे ट्राई करें और अपने अनुभव हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। धन्यवाद।